Hello friends, very good morning, welcome to study Niketan. Study Niketan में आज हम करेंगे 13 जून 2019 के बेस्ट करंट अफेयर। तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखिए, वीडियो पसंद आए तो आप लाइक जरूर करें। बीते दिनों विश्व बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया गया है? तो ये हर साल 12 जून को मनाया जाता है विश्व बाल श्रम निषेध दिवस। ठीक है, अब बात आई है 12 जून के, तो हम जानेंगे इसके बारे में। Children shouldn't work in field but on dreams. बच्चे खेतों के लिए नहीं बल्कि सपनों के लिए काम करेंगे। इससे रिलेटेड ये एक फोटो देखिए, और ये इस बार के विषय था। मनाता है इसको आईएलओ, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। 2002 से इसे मनाया जा रहा है विश्व बाल श्रम निषेध दिवस। अब आप मुझे आईएलओ का मुख्यालय बताएंगे, हेडक्वार्टर कहाँ है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का। बढ़ते हैं आगे, देखते हैं दूसरा सवाल। बीते दिनों किसने एटीएम इंटरचेंज शुल्क संरचना की समीक्षा करने के लिए 6 सदस्यों वाली समिति का गठन किया है? तो ये किया है आरबीआई ने। ठीक है, आरबीआई ने किया है। और इस समिति के जो अध्यक्ष होंगे वो कौन होंगे? बीजी कानन। ठीक है, अब बात आई है आरबीआई की, तो आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। कौन से नंबर के गवर्नर हैं ये? 25वें नंबर के। मुख्यालय कहाँ है? मुंबई। स्थापना 1 अप्रैल 1935 को। एटीएम का पूरा नाम ऑटोमेटेड टेलर मशीन। ठीक है, तो आप सब याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। बीते दिनों किस देश में जी सेवन शिखर सम्मेलन सत्र का आयोजन किया जाएगा? तो ये किया जाएगा जी फ्रांस में। कल भी मैंने इससे एक क्वेश्चन देखा था कि फ्रांस ने इंडिया को इनवाइट किया है। ठीक है, इमैनुअल मैक्रोन वहाँ के राष्ट्रपति हैं। ठीक है, काफ़ी युवा राष्ट्रपति हैं वो। और हमने कल बताया था जी सेवन में 7 देश, देश आते हैं, Japan, USA, Canada, France, Germany, Italy और यूके। एशिया का एकमात्र देश जापान है जो जी सेवन का सदस्य है। भारत जी सेवन का सदस्य देश नहीं है। आगे बढ़ते हैं। बीते दिनों किस देश ने सरकार ने उत्तर पूर्व भारत में 13,000 करोड़ का निवेश करने की घोषणा की है? तो ऐसा जापान ने किया है जी। ठीक है, ये देखिए जापान के मंत्री के साथ हमारे डोनर मंत्री जितेंद्र सिंह है। डोनर का पूरा नाम क्या होता है? Development of north east region. ठीक है, तो और इसके मंत्रालय किसके पास है? जितेंद्र सिंह के पास। आगे बढ़ते हैं। बीते दिनों किसने एसटी कल्याण योजनाओं के लिए ई गवर्नेंस पहल की शुरुआत की है?
तो ये किया है जी अर्जुन मुंडा ने। अर्जुन मुंडा के बारे में हम दो तीन बार बात कर चुके हैं। ये झारखंड के दो बार के सीएम हैं, दिख रहे होंगे आपको। आदिवासी मामलों के केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा हैं। आगे बढ़ेंगे, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री हैं, अमित शाह गृह मंत्री हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बीते दिनों टीसीएस ने बाजार पूंजीकरण के मामले में 120.5 बिलियन डॉलर के साथ किस अमेरिकी कंपनी को पीछे छोड़ा है? तो वो ये कंपनी है जी आईबीएम। आईबीएम को पीछे छोड़ा है टीसीएस ने। कल ही मैंने बात किया था, टीसीएस ने आरआईएम को पीछे छोड़ करके आगे निकला था, आज आईबीएम को पीछे छोड़ा, आईबीएम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। आगे बढ़ते हैं, बीते दिनों पेप्सिको के एग्जीक्यूटिव लक्ष्मण नरसिम्हन किस कंपनी के नए सीईओ होंगे? तो ये यूके के कंपनी है रेकिट बेनकीजर, ठीक है, रेकिट बेनकीजर, आप देख सकते हैं इसका ऐसा लोगो होता है आरबी, और ये हैं लक्ष्मण नरसिम्हन, तो ये बनेंगे इसके सीईओ। आगे बढ़ते हैं, बीते दिनों किसे प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव नियुक्त किया गया है? तो ये हैं, दिख रहे होंगे आपको निपेंद्र, नृपेंद्र मिश्रा। अब बात रिवीजन करेंगे हम, रिवीजन करेंगे सबसे पहले डेट्स के, फिर एक यूनियन टेरिटरी के। इंपॉर्टेंट डेज में सबसे पहले 1 जून आया, 1 जून को वर्ल्ड मिल्क डे, फिर 2 जून तेलंगाना दिवस, फिर 3 जून साइकिल डे मतलब बाइसिकल डे आप लिख सकते थे, 4 जून को अवैध तस्करी को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस, फिर 5 जून को वर्ल्ड पर्यावरण दिवस मतलब एनवायरनमेंट डे, थीम था बीट एयर पॉल्यूशन, 1974 से मनाया जा रहा है, ठीक है। और तेलंगाना का गठन हुआ था 2 जून 2014 को। 7 जून को वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे और 8 जून को वर्ल्ड ओशियन डे। इस बार की थीम थी जेंडर एंड ओशियन। तो आप ऐसे ही रिवीजन करते रहिए। अब चलिए एक यूनियन टेरिटरी देख लेते हैं, दिल्ली को। लेफ्टिनेंट गवर्नर है Anil Baijal, CM Arvind Kejriwal, deputy CM Manish Sisodia. Capital formation 1911 में आपको याद होगा कलकत्ता से दिल्ली बना था। Formation of UT union territory का बना था 1956 में। फॉर्मेशन ऑफ एनसीटी अगर पूछा जाए तो 1 फरवरी उन्नीस सौ बानवे को। भैया ये दिल्ली के में जिलों की संख्या कितनी है तो 11 है। तो आप ऐसे बेसिकली रिवीजन करते रहिए, रिवीजन पे पूरा ध्यान दीजिए, रिवीजन जरूरी है, जितना पढ़िए उतना ही रिवीजन कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और लेते हैं जवाब उनचास का। बीते दिनों भारत के सबसे मूल्यवान कंपनी कौन बना है? तो अभी अभी हमने डिस्कस भी किया, ये बना है जी टीसीएस। पीछे किसको छोड़ा है? रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड को, आरआईएल को, ठीक है। और अभी अभी मैंने ये भी बताया कि टीसीएस ने बाजार पूंजीकरण के मामले में आईबीएम को भी पीछे छोड़ा है। चलिए, चूंकि आज अपना ये पचासवां सीरीज है Top Hits का, तो आज पचासवां का ये क्वेश्चन है। बीते दिनों 17वीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आप इनके आंसर करेंगे जितना भी डिटेल हो। और आप सबों को बधाई, क्योंकि Top Hits का आज का ये पचासवां सीरीज था।
आप मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।